एक बार फिर से आपका स्वागत है students हमारे इस यूट्यूब चैनल में। मैं हूं आपका मित्र पार्टी सर और आप देख रहे हैं ई लर्निंग TV। और आज मैं आपके लिए लेके आ गया हूं NIOS class twelfth के accountancy का सॉल्व टीएमए। आप पिछले बहुत टाइम से मैसेज कर रहे हो, सर हमने बाकी सारे सब्जेक्ट का तो बना लिया पर हमने accountancy का नहीं बनाया है, आप accountancy का अपलोड कर दो। तो फाइनली हमारी टीम आपके लिए लेके आ गई है। ये जो टीएमए ये किन students के लिए है? ये उन students के लिए जिनका एग्जाम या तो अप्रैल 2022 या अक्टूबर 2022 में है। दोनों ही स्टूडेंट बेझिझक देखकर बना सकते हैं। दोनों सेशन का टीएमए सेम होता है। और इससे पहले हमने आपके बाकी सारे सब्जेक्ट का भी अपलोड कर दिया है। जितने भी आपके ट्वेल्थ क्लास में सब्जेक्ट है सबका हमने अपलोड कर दिया है। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है या ऊपर आई बटन पे आप क्लिक करके देख सकते हैं। और कुछ एक सब्जेक्ट जो रह रहे हैं उसका भी हम जल्दी अपलोड कर देंगे। आज के इस लेक्चर को भी हम अपने प्रीवियस लेक्चर्स की तरह ही दो पॉइंट में कवर करने वाले हैं। सबसे पहले टीएमए कैसे बनाएं और उसके बाद मैं आपको सॉल्व टीएमए की पीडीएफ दिखाऊंगा जिसके लिए आप इस लेक्चर में आए हो। और अगर आप हमारे प्रीवियस लेक्चर पहले ही देख के आ चुके हैं तो टीएमए कैसे बनाए इसमें आपको टाइम वेस्ट नहीं करना है। डायरेक्ट आपको सॉल्व टीएमए की पीडीएफ देख लेनी है। आप आगे वीडियो फॉरवर्ड करके देख सकते हैं। ये किन के लिए है? ये उनके लिए जो पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हैं, ताकि उन्हें भी पता चल जाए टीएमए बनाने का सही तरीका क्या होता है। और चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को subscribe भी कर ले, क्योंकि हमारा ये चैनल आपको NIOS का full study material free of cost provide करवाता है। यहाँ पे आपको free coaching class करवाई जाती है, सभी सब्जेक्टों के आपको नोट्स प्रोवाइड करवाए जाते हैं, साथ ही आपको free tma और practical files भी प्रोवाइड करवाई जाती है। इसलिए आप हमारे चैनल को subscribe कर लें। दूसरा बेनिफिट होगा फॉर ऑल updates. हमारे चैनल पे आपको NIOS की सारी अपडेट मिलती है। एग्जाम होने तक कोई भी अपडेट आती है, आपकी एग्जाम की डेट शीट आती है, आपकी एग्जाम कैंसिल होते हैं, कुछ भी होता है, हमारा चैनल सबसे पहले आपको इन्फॉर्म कर देगा। तीसरा बेनिफिट होगा फॉर सीसीपी। सीसीपी क्या होता है? करियर काउंसलिंग प्रोग्राम। हमारा चैनल हर साल रिजल्ट के बाद करियर काउंसलिंग प्रोग्राम चलाता है, जिसमें हम आपके करियर रिलेटेड सारे डाउट क्लियर करते हैं। जैसे आप गवर्नमेंट जॉब के फॉर्म किस तरीके से फिल कर सकते हैं, आप एडमिशन फॉर्म किस तरीके से फिल कर सकते हैं, सब कुछ हम बताते हैं। इसलिए आप हमारे चैनल को subscribe कर ले। उम्मीद है आपने चैनल को subscribe कर लिया होगा, बेल आइकन भी प्रेस कर दिया होगा। चलिए मैं अब आपका ज्यादा समय बर्बाद नहीं करूंगा, लेक्चर को शुरू करते हैं। सबसे पहले टीएमए कैसे बनाएं, तो टीएमए बनाने के लिए आपके पास क्या-क्या चीजें होनी चाहिए, यानी मटेरियल्स रिक्वायर्ड। तो मैं आपको बताना चाहूंगा टीएमए बनाने के लिए सबसे पहले आपके पास एक फाइल होनी चाहिए। फाइल आपको कैसे लेनी है, जैसे आप practicle file use करते हो, सिंपल फाइल दस पांच रुपए की आपको मार्केट से मिल जाएगी, वैसी फाइल आपको ले लेनी है। उसके बाद दूसरी चीज आपके पास पेजेस होने चाहिए। पेजेस आपके पास कैसे होने चाहिए, ये आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे होंगे, बिल्कुल इस तरीके के पेजेस आपको लेने हैं। आप कलरफुल पेजेस का यूज कर सकते हैं या फिर आप प्रैक्टिकल सीट का भी यूज कर सकते हैं। जिस हिसाब से आपका बजट है उस हिसाब के पेजेस आपको लेने हैं। पेजेस के बाद तीसरी चीज, आपके पास दो पेन होने भी कंपलसरी है। एक आपके पास ब्लैक पेन होना चाहिए और एक आपके पास ब्लू पेन होना चाहिए। ब्लैक से आपको क्वेश्चन लिखना है, ब्लू से आपको आंसर लिखना है। इसके अलावा आपको तीसरा किसी भी पेन का यूज नहीं करना है। कुछ स्टूडेंट क्या गलती करते हैं, रंग बिरंगे पेनों का यूज करते हैं, वैसे आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। इसके बाद चौथी चीज, आपके पास कलर्स भी होने चाहिए। कलर्स मैं क्यों कह रहा हूं, आप जो ये फाइल बनाओगे ना, इसका आपको एक फ्रंट पेज तैयार करना होता है जिसपे आप अपनी बेसिक डिटेल्स लिखते हैं। उसको आपको बहुत अच्छी तरीके से डेकोरेट करना होता है, वो आपको कलर से बनाना होता है, इसलिए आपके पास कलर भी होने कंपलसरी है। ये सारी चीजें आपको मार्केट से इजीली मिल जाएगी। इसके बाद आपको क्या करना है, इसके बाद आपको जो मैं अभी आपको पीडीएफ दिखाऊंगा वो पीडीएफ आपको डिट्टो अपने फाइल में उतार लेनी है और उसके बाद जैसी आपकी डेट आएगी उस दिन आपको अपने सेंटर पर जाना है और जमा करवा देना है। अगर आपको लास्ट डेट और सेंटर के बारे में नहीं पता है तो उसके लिए भी हमने एक लेक्चर बना रखा है, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए इसी के साथ मैं अब आपका ज़्यादा समय बर्बाद नहीं करूंगा, मैं अब आपको सॉल्व tma की पीडीएफ दिखा देता हूं जिसके लिए आप इस लेक्चर में आए हो। ये आपकी स्क्रीन के ऊपर पीडीएफ है, यही पीडीएफ आपको डिट्टो अपने फाइल में उतार लेनी है। मैं अब आप क्या करूंगा, ये पीडीएफ स्क्रॉल अप करूंगा, आप स्क्रीनशॉट लेकर देख सकते हैं या वीडियो पॉज भी कर सकते हैं। और अगर आपको क्लियर ना दिख रहा हो तो क्या करना है, आपको स्क्रीन को रोटेट कर लेना है, यानी आपको फुल स्क्रीन कर लेना है और ऊपर सेटिंग्स में जाके आपको हाई क्वालिटी मोड ऑन कर लेना है, फिर आपको क्लियर दिखने लग जाएगा। और अगर आपको कोई वर्ड समझ नहीं आ रहा है तो क्या करना है, आपको स्क्रीनशॉट लेना है, उसे क्रॉप करना है और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा व्हाट्सएप नंबर आपको मिल रहा होगा, वहां पर आपको शेयर करना है। हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे। यानी हमारे कहने का मतलब है हम आपकी हेल्प के लिए पूरी तरीके से तैयार है, हर वक्त हम तैयार है और आपको बिल्कुल भी गलत नहीं उतारना है। पहला क्वेश्चन जो है आपका, इसका हमने बी पार्ट कर रखा है। यह आपका दूसरा क्वेश्चन है। students आपको एक चीज ध्यान रखनी है, लिखना जो है वो आपको एक ही साइड है, दोनों साइड आपको नहीं लिखना है। कुछ स्टूडेंट क्या गलती करते हैं, पेज के दोनों साइड लिख के ले जाते हैं, ऐसा आपको नहीं करना है। एक साइड आपको इस तरीके से ब्लैंक छोड़ना है।
यहां से आपके लॉन्ग आंसर वाले क्वेश्चन शुरू हो जाते हैं। चौथा क्वेश्चन जो है इसका हमने ए पार्ट कर रखा है। स्टूडेंट, आपने एक चीज notice की होगी, हमारे चैनल पे आपको जो टीएमएज है वो बैक टू बैक नहीं मिलते हैं, यानी आपको हफ्ते में एक से दो टीएमएज ही मिलते हैं। इसका कारण क्या है, हम बाकियों की तरह कुछ भी अपलोड नहीं करते हैं। हम पहले क्वेश्चन को एनालाइज करते हैं, यानी क्वेश्चन में क्या पूछा गया है ये देखते हैं, उसके बाद उसके हिसाब से हम आंसर आपके लिए लेके आते हैं। इसलिए ये आपको डिसाइड करना है कि कुछ भी आपको उतारना है या फिर आपको जो सही आंसर है वो उतारना है। इसलिए ही हमारे चैनल पे आपको लेट टीएमए देखने को मिलते हैं। और एक बात की आपको चिंता बिल्कुल भी नहीं करनी है, जो हम सारे सब्जेक्ट के टीएमएज अपलोड नहीं करेंगे, आपको डेट से पहले हम सारे सब्जेक्ट के टीएमएज अपलोड करके दे देंगे, इसलिए आपको चैनल पे लास्ट तक बने रहना है। अगर हम चाहें तो हम भी बाकियों की तरह ही एक हफ्ते में पूरी प्लेलिस्ट आपके लिए लेके आ जाए, पर हम ऐसा नहीं करेंगे क्योंकि हम आपकी हेल्प के लिए आए हैं, ना कि हम बिजनेस के लिए आए हैं। पांचवा क्वेश्चन जो है ये आपके फोर पार्ट में डिवाइड्स है, फोर के फोर पार्ट आपको करने हैं। छठा क्वेश्चन जो है आपका, इसमें आपको एक टेबल ड्रॉ करनी है। यह आपका प्रोजेक्ट बेस्ड क्वेश्चन होता है। इसी के साथ यहीं पर आपके छह क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं, आपकी टीएमए यहीं पर कंप्लीट होती है। इससे रिलेटेड आपको कोई भी डाउट है, कोई भी, तो आप बेझिझक कमेंट बॉक्स में हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। हमारी टीम हर कमेंट और मैसेज का रिप्लाई करती है, इस बात का प्रूफ आपको कमेंट बॉक्स देख के ही मिल जाएगा।
और बाकी सारे सब्जेक्ट के टीएमएस और प्रैक्टिकल फाइल्स का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से आप इसी तरीके से फ्री ऑफ कॉस्ट देखकर बना सकते हैं। कुछ एक सब्जेक्ट रह रहे हैं उसका भी हम आपके डेट से पहले कर देंगे। और जाते जाते चैनल पे नए थे तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले, तो उम्मीद है आपने चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया होगा। तो चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में।